हेलो फ्रेंड्स मैं तारा तो चलिए फ्रेंड्स आज एक इजी सी ट्रीक लेकिया हूँ इजी ट्रीक क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ जैसे हम दो कलर के स्वेटर बनाते हैं या तीन कलर के बनाते हैं चार कलर के बनाते हैं बहुत सारे मतरब कलर डाल के हम स्वेटर मे क्या होता है कि वो धागे जब हम बुनते हैं तो ये धागे आपस में लिपट जाते हैं और लिपटने के बाद ये फिर खोलने बड़े मुश्किल हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं बुनाई छोड़ के इन धागों को पहले सुल जाते हैं गोलों को और फिर जाके हम बुनाई क ताओंगी तो चलिए है तो बहुत छोटी सी ट्रिक लेकिन मैंने सोचा जो बीगनर हैं उनको इनके लिए ये वीडियो बनाती हूँ तो देखिए जो उलजे हुए धागे आपके अगर हैं आप भी दो कलर में तीन कलर में स्वेटर बना रहे हैं इस तरह से आपकी डोरिया उ देखिए हमने ये फंदे बुने जो भी आपके जितने फंदे आप बुन रहे हैं जो भी डिजैन डाल रहे हैं उसको आपके देखिए एक धागे से बुने फिर आपने दूसरा धागा लगाना है जब दूसरा धागा लगाएंगे तो ये क्रोस करेंगे हम इसको दूसरा ध ही जबाख लगाना फिर इसको क्रोस किया ऐसे हम बुणाई करते हैं अगर आपके पास दो तीन कलर हैं तो आपने उसको भी इसी तरीके से आप असी तरह से बुणाई करते होंगे तो देखिए ये उल्टी साइड से सीधी साइड से भी सेम इसी तरह से है तो यह देखिए आप ऐसे क्रोज करने के बाद देखिए मैं एक बार आपको दिखा देती हूं यह देखिए जब आप क्रोज करते करते जाओगे ऐसे करते जाएंगे क्रोज तो आपके देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ तो देखिए यहां पे यह देखिए देखिए क्रोज करने के बाद हमारे यहां पे देखिए इन धागों में यह दागे लिपट गए हैं तो इन लिपटे हुए दागों को हमें हम क्या करते हैं जब बुनाई करते हैं तो हम इनको सुल ही आपस में लिपड़ जाते हैं असे हमाने अलग से गोलों को लेक्र हमे पार करें करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे देखिए उसके लिए पहले हम उपर से क्रोज करते जा रहे थे ऐसे देखिए तो हमारे धागे उलसते जा रहे थे ऐसे क्रोज करते जा रहे थे और फिर हम इसके उपर से करते जा रहे थे अब हम देखिए इन क्रोज को खतम करेंगे से अब हम क्या करेंगे इसको हम नीचे से लेंगे यहां से जैसे हम पहले उपर से ले रहे थे आब इसको नीचे से ले लेंगे जैसे हम इसको ऐसे करके फिर नीचे से इस धागे को लेंगे आपके पास मल्टी कलर के धागे लगे हुआ तो आप उसमें भी यह ट्रिक अपना स देखिए, एक खुलने स्टार्ट हो गए, जो यह सलबटे से पढ़ जाती है, इसमिवड़े से आ जाते हैं, आप आप को सरीधे से बनाई छोड़के आपको इसको सुलजाना नहीं पड़े गा, आप आपको इस ट्रिक से मैंने ये ट्रिक बतानी थी आप रोगों को देखिए अब मैंने क्रोस कर दिया इसको अब हम फिर इसको उपर कर देंगे और इसको इस तरीके से कर देंगे तो इस तरीके से आप अपनी बुनाई में ये ट्रिक अपना सकते हैं और जो सुलजे हुए उनको बुनाई के साथ साथ ही लग आ सकते हैं कोई भी आप कितने भी कलर लगाते हैं उससे कोई फरक नी पड़ता थे पहले आप को dips भी आप बुनाई करते हैं तो आप क्या करते हों 2 ऑ 3 फ़र पर फीर दुसरा धागे इस तरीके से लगाने से इसमें नीचे धग़ों में सलबते सी पढ़ जाती है ये अपस में अलज जाते हैं तो आप जब उलजेंगे ज़ादा उलजेंगे तो फिर ही उलजे हुए धागे होंगे वो अपने आप ही सुलत जाएंगे देखी इस तरीके से बस आपने नीचे को ऐसे लेते हुए जाना है यह देखी इस तरीके से फिर यह सुलते हुए जाएंगे जब आप इसको नीचे से लोगे तो यह बटे जो यह बटे आते हैं ना एक दूस प्रोजक्ट को बना रहे हो multi color में, तो आप यह ट्रिक अपनाईए, तो आप खुद देखेंगे कि कितनी easy trick है तो जैसे मैंने यह 2 color से बना रही हूँ 2 color से बना रही हूँ तो 2 color के sweater में यह दिक्कत बहुत आती है, 3 color के में भी आती है तो आप समझ गयोंगे कि मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ और खास कर जो बीगनर हैं उनको बड़ी दिक्कत आती है कि हम कैसे वो दो कलर तीन कलर लगाने में उनको काफी परिशानी होती तो इस तरीके से आप कर सकते हैं तो देखिए मेरे धागे भी सुलज गए तो चलिए फ्रेंड्स बनाईए इस वीडियो को लाइक शेर जुरूर कर दीजिए अगर ये ट्रिक आपको समझ आई होगी तो चलिए मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू